नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की एक बहुत बड़ी अपडेट जो कि उनहत्तर हज़ार रिलेटेड है, काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट है। इसी से पता चलेगा कि आगे भविष्य में भर्ती आएगी या नहीं आएगी। ये अपडेट काफ़ी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए उनहत्तर हज़ार भर्ती में पद नहीं तो कैसे मिलेगी अठहत्तर सौ को नौकरी। अब पहले तो उनहत्तर हज़ार में अड़सठ सौ की बात होती थी, लेकिन अब अठहत्तर सौ की बात होने लगी है। दरअसल मामला ये है कि पहले इसको हम समझते हैं। देखिए प्रयागराज परिषदीय प्राथमिक विद्यालय में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती। अब बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों के गले की फांस बनती नजर आ रही है। लिखित परीक्षा में एक गलत प्रश्न के मामले में सरकार की अपील सुप्रीम कोर्ट में खारिज होने के बाद अधिकारियों के लिए एक हज़ार अभ्यर्थियों को नौकरी देना चुनौतीपूर्ण हो गया है। इससे पहले पाँच जनवरी को जारी आरक्षण वर्ग अड़सठ सौ की सूची को जोड़ने जोड़ ले तो करीब अठहत्तर सौ पद पर भर्ती कैसे करेगी, यह किसी को पता नहीं है। दरअसल अधिकारियों ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हलफनामे में यह बात कही है कि यह भर्ती पूरी हो चुकी है और अब इसमें पद नहीं बचे हुए हैं। इस भर्ती के पहले चरण में लगभग इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर और दूसरे चरण में छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे पद जो थे, उनहत्तर हज़ार वाला जो चयनित पद थे वो दो चरणों में भरे जा चुके थे। इसके बाद रिक्त पद जो है अनुसूचित जाति जो एस सी एस टी वाले थे उनके जो पद थे वो बच गए थे ग्यारह सौ तैंतीस पद, उनको भी परिवर्तित करते हुए तीसरे चरण में जिला आवंटित किया जा चुका है। ऐसे में वर्तमान स्थिति भर्ती में पद ही नहीं बचे, मतलब इस उनहत्तर हजार भर्ती में पद ही नहीं सरकार के पास बचे हुए हैं, तो वो एक हजार और पद जो बढ़ जा रहे हैं तो वो कहाँ से भरेगी सरकार इन बच्चों को। तो ऐसे में जनवरी में आरक्षण अड़सठ सौ सूची शामिल हुई। अभ्यर्थियों में एक नंबर के पास होने पर तकनीक एक हज़ार अभ्यर्थी जो चयन होंगे। अब इनका पद जो है कहाँ से भरा जाएगा, दरअसल समझिएगा मामला। देखिए मामला क्या था कि पाँच जनवरी को अड़सठ सौ की नई सूची जान जारी हुई थी। पूरी उनहत्तर हज़ार की भर्ती की प्रक्रिया पूरी हो जाने के बाद और आरक्षण विवाद जो था, आपको पता होगा कि आरक्षण विवाद उत्पन्न हुआ, उससे रिलेटेड उन अभ्यर्थियों को चयन करने के लिए अड़सठ सौ पद जो है अलग से जोड़ी सरकार। उसके बाद ये भी कोर्ट में अभी मामला चल ही रहा था, अभी इस पर भी ए, सुनवाई चल ही रही थी, तब तक एक और उनहत्तर हज़ार से रिलेटेड एक और अपडेट आ गई, जो कि एक प्रश्न जो था उसमें सभी विकल्प थे वो गलत थे उनहत्तर हज़ार में। ऐसे में उसमें आपको सभी बच्चों को अंक देना अनिवार्य हो जाता है जब सभी विकल्प गलत हो जाते हैं, तो उससे एक अंक बढ़ने की वजह से लगभग एक हज़ार अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका फिर से चयन हो सकता है। अब वो मेरिट लिस्ट में आ सकते हैं उनहत्तर हज़ार वाली भर्ती में, तो उनका भी चयन हो सकता है। अब ऐसे में इन एक हज़ार अभ्यर्थियों को अड़सठ सौ की सूची में अगर सम्मिलित कर दे तो अठहत्तर सौ पद हो जाते हैं। तो जब सरकार के पास ये कह रही है सरकार कि हमने उनहत्तर हज़ार पद भर चुके हैं, अलग से जो अड़सठ सौ पद दिए अभी उस पर विवाद ही चल रहा है, अलग से एक हज़ार और पद जब उसमें उत्पन्न हो जाते हैं तो उसको सरकार भरेगी कहाँ? ये एक जो है सरकार के लिए काफ़ी चुनौती का मामला सामने आ जा रहा है। ऐसे में अभी लग रहा था हम लोगों को कि जैसे ही उनहत्तर हज़ार वाला अड़सठ सौ का विवाद चल रहा है आरक्षण वाला, वो विवाद जैसे ही हटेगा तो एक नई शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी सरकार की तरफ से। लेकिन अब जब सरकार के सामने एक हज़ार और पद आ जाते हैं तो ये विवाद काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ गया है। अब इस मतलब एक इससे ये अनुमान लग रहा है कि सरकार आगे की भर्ती अभी देने में काफ़ी देरी होगी, ये आप समझिए। जब सरकार के पास इतनी बड़ी धांधली होने के बाद आपके पास पद ही नहीं, आप इतना गलत नियम के तरह से इन पदों को भरे हैं जिससे आप इस उनहत्तर हज़ार में विवाद से विवाद उत्पन्न होता जा रहा है। तो ऐसे में सरकार कहाँ से पद लाएगी और कहाँ से भरेगी इन पदों को और कैसे नई शिक्षक भर्ती देगी जब तक पुरानी भर्ती का कोई निपटारा नहीं हो जाता है। तो ये तर ये एक तरह का ये संकेत है कि भविष्य में अभी तक आने में भर्ती को काफ़ी देरी लग सकती है, चाहे वो लोकसभा चुनाव हो, कुछ भी चुनाव हो। जब तक इस भर्ती का निपटारा हो नहीं सकता तब तक कोई भर्ती आगे नहीं देखने को मिलेगी। बाकी चीज़ें सरकार की गलत तरीकों से, गलत नियमों के माध्यम से ये विवाद जो है इस भर्ती में और काफ़ी लंबा रूप लेता हुआ नजर आ रहा है। अब सरकार अठहत्तर सौ पद कैसे भरेगी वो देखने वाला समय होगा। हमारी तो यही राय है कि अभी भर्ती आने की कोई आशा नहीं है। जैसे जैसे ये विवाद उत्पन्न हो रहा है, अभी तो उनहत्तर सौ का कई मामला कोर्ट में पड़ा हुआ है, पेंडिंग में पड़ा हुआ है, उस पर सुनवाई चली रही है, जिसमें से एक सुनवाई जो है खारिज हो गई एक नंबर वाला, और उसमें एक हज़ार अभ्यर्थी और बढ़ गए ज्वाइनिंग के लिए। तो अब आगे देखने वाली बात होगी कि इस उनहत्तर हज़ार भर्ती में क्या होता है, आगे कब तक भर्ती देती है, ये सरकार की मानसिकताएं, ये सरकार का मानसिकता क्या है, ये सब आगे वाले आने वाले अपडेट में हम बात करते रहेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करिएगा। चलिए दोस्त, वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you, thank you for watching this video.